आया जगत में तो ऐसा कर ले, कर साहेब की बंदगी भूखे को कछु दे। भजन का बोल है, अब सोच समझ अभिमानी चदरिया पुरानी हो गई। हम सब की चादर धीरे धीरे पुरानी हो रही है, बाल पक रहे हैं, आंखों से दिखाई नहीं दे रहा है, शरीर जो चिकना चिकना दिखता था उसमें झुर्रियाँ पड़ रही है। जवानी में जो हम मौज मस्ती करते थे, लेकिन जब बुढ़ापा आ जाता है तो फिर हम वह जीवन नहीं जी पाते हैं, क्योंकि बुढ़ापा में शरीर की ऊर्जा कमज़ोर पड़ जाती है, शरीर की शक्ति कमज़ोर पड़ जाती है। इसलिए हमें जो यह जीवन मिला है बहुत सौभाग्य से मिला है, इसमें भजन करना चाहिए। आदमी सब काम करता है सुबह से शाम तक, सवेरे उठता है, घर द्वार को साफ करता है, कपड़े को साफ करता है, स्नान करता है, और जिसके पास खेत है खेत में जाता है काम करने के लिए, जिसके पास जो बिजनेस करता है बिजनेस पर जाता है, ड्यूटी पर जाता है, सर्विस करता है तो सर्विस करने के लिए जाता है। लेकिन एक काम वह भूला रहता है, वह क्या है? सत्संग, भजन, ध्यान, साधना नहीं करने के कारण उसके जीवन में अशांति है। कहते हैं कि मन में टेंशन है, चिंता है। क्यों है? क्योंकि हम थोड़ी देर अपने लिए समय नहीं निकालते हैं, सिर्फ परिवार के लिए हम समय निकालते हैं। परिवार के लिए तो हम जी तोड़ मेहनत करते हैं, लेकिन अपने लिए थोड़ी देर समय नहीं निकालते हैं। इसलिए हमें समय निकालना चाहिए अपने लिए और अपने जीवन के लिए। सदगुरु KABIR साहब कहते हैं, अब सोच समझ अभिमानी चदरिया पुरानी हो गई। अब सोच समझ अभिमानी चदरिया पुरानी हो गई। अब सोच समझ अभिमानी चदरिया पुरानी हो गई। काहे विषयन में लपटानी चदरिया पुरानी हो गई। काहे विषयन में लपटानी चदरिया पुरानी हो गई। अब सोच समझ अभिमानी चदरिया पुरानी हो गई।
काशी पूजे मथुरा पूजे, काशी पूजे मथुरा पूजे, मात पिता को कोई न पूजे, मात पिता को कोई न पूजे। काशी पूजे मथुरा पूजे, काशी पूजे मथुरा पूजे, मात पिता को कोई न पूजे, मात पिता को कोई न पूजे। अरे जिनकी ये खरे रे निशानी, चदरिया पुरानी हो गई। अरे जिनकी ये खरे रे निशानी, चदरिया पुरानी हो गई। अब सोचे समझ अभिमानी, चदरिया पुरानी हो गई। काहे विषयन में लपेटानी, चदरिया पुरानी हो गई। हिंदू हो के बकरा काटे, हिंदू हो के बकरा काटे, आप ही काटे आप ही खाए, आप ही काटे आप ही खाए। हिंदू हो के बकरा काटे। आज इस गांव में हम लोग आए हैं मदनपुर में, जिधर जाता हूँ बकरा दर्जनों के दर्जन बकरा हर घर में पाले हुए हैं। क्यों पालते हो भाई, क्यों ये पाप करते हो? ये जो है ना बकरा क्या करते हैं कसाई, क्या कर आरती करते हैं, ले जा करके काटते हैं कि नहीं? उस पैसे से अगर आप कुछ भी खरीदोगे, पैसा जमा करो, वो रहेगा नहीं, वो पाप के पैसा है। इसलिए आप भगवान कृष्ण के वंशज हो, यादव हो। भगवान कृष्ण गाय पालते थे, आप लोग गाय पालो, भैंस पालो, बकरी क्यों पालते हो? हिम्मत है तो शेर को पकड़ कर खा के देखो। वो जो कमजोर प्राणी है, बकरी है, मुर्गी है, उसको काटते हैं। ये हिम्मत नहीं कि हम शेर को पकड़ कर काट सकते हैं। लेकिन आदमी थोड़ा थोड़ा स्वार्थ, बस पैसे के लिए, पैसे के लालच में आदमी क्या क्या काम करता है। और बकरी बेच करके पैसे रखोगे वो रहेगा नहीं। और आप जहाँ हो ना झुग्गी झोपड़ी में, वैसे ही रहोगे। हम देखे हैं यहाँ के राजस्थान तक में, यहाँ हम लोग जाते हैं, देखते हैं, जो लोग ये बकरी पालते हैं और उसका पैसा रखते हैं, उसका वो कभी वो सफलता विकास नहीं कर पाया है। वो वैसे झुग्गी झोपड़ी वैसे गरीबी जिंदगी जिएगा। इसलिए अगर बात को समझते हैं। आज से जो है शपथ लीजिए और बकरी हटाइए घर से। <clears throat> आगे कहते हैं, हिंदू हो के बकरा काटे, हिंदू हो के बकरा काटे, आप ही काटे आप ही खाए, आप ही काटे आप ही खाए। अरे दोष लगावे महारानी, चदरिया पुरानी हो गई। अरे दोष लगावे महारानी, चदरिया पुरानी हो गई। अब सोच समझ अभिमानी, चदरिया पुरानी हो गई। काहे विषयन में लपेटानी, चदरिया पुरानी हो गई। मातु पिता के बात न बोझे, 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 मातु पिता के बात न बोझे। जोरू कहे सो सोई पतियाबे, जोरू कहे सो सोई पतियाबे। अरे कलयुग की, अरे कलयुग की यही रे निशानी, चदरिया पुरानी हो गई। अरे कलयुग की यही रे निशानी, चदरिया पुरानी हो गई। अब सोच समझ अभिमानी, चदरिया पुरानी हो गई। काहे विषयन में लपेटानी, चदरिया पुरानी हो गई। काहे विषयन में लपेटानी, चदरिया पुरानी हो गई। काहे KABIR सुनो भाई साधो, काहे KABIR सुनो भाई साधो, काहे KABIR सुनो भाई साधो, काहे KABIR सुनो भाई साधो। फिर ये हाथ न आने, चदरिया पुरानी हो गई। अरे फिर ये हाथ न आने, चदरिया पुरानी हो गई। अब सोच समझ अभिमानी, चदरिया पुरानी हो गई। चदरिया पुरानी हो गई, चदरिया पुरानी हो गई। बोलिए सदगुरुदेव की जय।